नमस्कार साथियों, NewsClick में हम आपका स्वागत करते हैं। प्रोफिटिंग फ्रॉम पेन यानी कि दर्द के दौर में मुनाफा नाम से Oxfam इंटरनेशनल की एक रिपोर्ट आई है, जो यह बताती है कि कोरोना महामारी के दौर में जहां पर पूरी दुनिया दर्द से कराह रही थी, वहीं पर अमीर लोग पैसे पर पैसा पीट रहे थे, मुनाफे पर मुनाफा कमा रहे थे, अरबपति अरबपति होते जा रहे थे। यह रिपोर्ट बताती है कि हर 30 घंटे में एक अरबपति बन रहा था और हर 33 घंटे में 10 लाख लोग एक्सट्रीम पॉवर्टी के सिचुएशन में जा रहे थे। इसी पर बातचीत करने के लिए आज हमारे साथ हैं हमारे वरिष्ठ सहयोगी पत्रकार ऑनिंद्यो चक्रवर्ती। तो सर, कोरोना का वो दौर अब भी याद आता है कि जब शहरों को छोड़कर लोग नंगे पांव गांव की तरफ निकल चले थे और ट्रेन की पटरियों पर रोटियां फेंकी हुई दिखती थी। प्राइवेट स्कूल के मास्टर लोग थे तो वो अपना काम धाम छोड़ने की वजह से आटा दाल चावल नहीं इंतजाम कर पा रहे थे। और वैसे ही वैसे ही दौर में हम ये देखते हैं कि कुछ लोग पैसे पर पैसा पीट रहे हैं। क्या कहेंगे आप इसके बारे में?
अजय, ये तो इसके बारे में हमने पहले भी लिखा है। कोविड के पूरे जो पीरियड काल था कोविड का, अभी भी चल रहा है, लेकिन जो सबसे बुरा काल था, दो साल जो चले थे, उस वक्त भी बहुत लोगों ने ये लिखा था कि ये जो कोविड के चलते जो एक आर्थिक आप कह सकते हैं डिजास्टर हमारे दुनिया में हुआ है, भारत में भी हुआ है, उसके चलते गरीब और भी गरीब हो रहे हैं और अमीर और भी अमीर हो रहे हैं। सिर्फ ये है कि कुछ देशों में, जैसे भारत में जरूर था कि जो सबसे गरीब तबका है उनको सस्ते में खाना दिया गया या मुफ्त में खाना दिया गया जब वो गांव पहुंच गए। तो आप जो कह रहे हैं कि नंगे पैर लोग गांव वापस जा रहे थे, इसका एक कारण ये भी था कि शहर में नौकरी नहीं थी, शहर में कोई सपोर्ट सिस्टम नहीं था, और गांव में जाते तो गांव के गांव के जो पंचायत के हेड हैं या वहां पे जो सरपंच हैं, ऐसे लोग लोगों को फोन करके वापस गांव बुला रहे थे, कह रहे थे कि यहाँ पे खाना दिया जाएगा, यहाँ पे राशन डिस्ट्रीब्यूट होगा, आपके आधार के बेसिस पे हो सकता है आपका जनधन अकाउंट में कुछ पैसा जाएगा। तो सभी सरकारों ने क्या किया, जो सबसे गरीब लोगों हैं लोग हैं उनके लिए थोड़ा बहुत, बहुत ही छोटा मोटा एक सेफ्टी नेट तैयार किया जिसमें उनको वो पैसे नहीं मिले, बस वो जिंदा रहे, ठीक है। लेकिन जो सबसे अमीर है उनको फायदा पहुंचा सरकारी नीतियों से, और उसके बारे में हम थोड़ा डिटेल में बाद में बात करेंगे। लेकिन ये साफ था पहले ही, और Oxfam का ये जो रिपोर्ट आया है, आ, आ, मुझे लगता है सबको पढ़ना चाहिए। ये आप इंटरनेट पे जाकर निकाल सकते हैं, आप जाकर देख लीजिए। प्रोफिटिंग फ्रॉम पेन, यानी कि दर्द से लाभ उठाने वाली कंपनियों के बारे में ये है, और क्या हुआ, किस तरीके से अमीर लोग कितने अमीर हो गए हैं और उसके कारण क्या हुआ दुनिया में, सबको पढ़ना चाहिए। हो सकता है कुछ पार्ट आपको समझना है, लेकिन आप इंटरनेट आपके पास एक्सेस है तो उसको डाउनलोड कीजिए या ऑनलाइन जाके इसको जरूर पढ़िए।
ये रिपोर्ट बताती है कि पिछले दो साल में जितनी कमाई दुनिया के अरबपतियों ने की है वह उनके तेईस साल की कमाई के बराबर है।
और उसके बाद से ये बताती है कि अब हम देखते थे कि इलाज के लिए लोग हॉस्पिटल नहीं जाते थे क्योंकि उनके पास पैसा नहीं था, और अगर वो हॉस्पिटल चले जाते थे तो इतने अधिक कर्ज में डूब जाते थे कि मतलब उनके आसपास के लोग, उनके परिवार के लोग उस कर्ज को बहुत दिनों तक चुकाना पड़ेगा। और वैसे दौर में हम देख रहे हैं कि ये रिपोर्ट बता रही है कि फार्मास्यूटिकल कंपनियों ने, फ़ूड सेक्टर की कंपनियों ने, Oil सेक्टर और टेक्नोलॉजी सेक्टर की कंपनियों ने जमकर कमाई की है। ये थोड़ा बताइए कैसे?
जमकर कमाई की है सिर्फ ये कंपनियों ने, कुछ कंपनियों ने।
हम्म।
आप देखिए कि कुल लगभग मुझे लगता है ढाई हजार के आसपास हमारे दुनिया में बिलियनेयर हैं, यानी जिनके पास सौ करोड़ डॉलर से ज्यादा पैसा है, ठीक है। और ऐसे बिलियनेयर जो है पिछले दो साल में जब इतनी आर्थिक स्थिति दुनिया की बुरी थी, रिसेशन आया था, ग्रोथ नेगेटिव हो गया, सबका कम होना चाहिए था पैसा, लेकिन हम जानते हैं कि लगभग 570 बिलियनेयर बढ़ गए इन दो, दो सालों में। उनमें से बासठ बिलियनेयर ऐसे इंडस्ट्री से हैं जो कि फ़ूड या एग्री सेक्टर से हैं। आप देखिए पिछले दो साल में क्या हुआ है, कोविड के चलते फ़ूड का खान, खाद्य का शॉर्टेज हुआ है दुनिया भर में, और उसके चलते खाने की चीजों के दाम बहुत तेजी से ऊपर गए। खाने की चीजों के दाम जो है, ये रिपोर्ट कहता है कि यूएन जब से फ़ूड प्राइस इंडेक्स मेंटेन कर रहा है, कि रिकॉर्ड कर रहा है कि खाने की चीजों के दाम दुनिया भर में किस तरीके से बढ़ रहा है, ये 1990 से कर रहा है। ये उस वक्त से 32 साल में सबसे ज्यादा बढ़ा है मार्च 2022 में। और ये इसलिए नहीं बढ़ा है कि कमी है, कि चीजें कम हो गई, ये इसलिए भी बढ़ा है क्योंकि जो बड़ी बड़ी कंपनियां हैं, Oxfam के रिपोर्ट में दो बड़े कंपनियों का नाम है और उनमें से सबसे बड़ा है Cargill, जो कि 2017 में दुनिया की 70% जितना भी फ़ूड कमोडिटी एक्सचेंज होता था या ट्रेड होता है, 70% कंट्रोल करती थी, ठीक है। और इस कंपनी का सबसे ज्यादा लाभ हुआ है, रिकॉर्ड प्रॉफिट हुआ है पिछले दो साल में। इसका ये साफ है कि दुनिया भर में खाद्य का जो बढ़त, दामों में बढ़त हुआ है, ये कमी के कारण नहीं हुआ है, ये प्रॉफिट बढ़ने के कारण हुआ है। एक एस्टिमेट इस रिपोर्ट में दिया गया, आप देख रहे हैं कि इस वक्त कहा जाता है कि महंगाई बहुत बढ़ गई है क्योंकि चीज नहीं, मतलब कम, कमी हो गई है, शॉर्टेज हो गया दुनिया भर में, इसलिए दाम बहुत बढ़ गए हैं। इस रिपोर्ट में कहा गया है कि रिसर्च से पता चल रहा है कि अगर सौ रुपए दाम बढ़ा है तो साठ रुपए दाम इसलिए बढ़ा है क्योंकि बड़ी कंपनियां ज्यादा मुनाफा कर रही है। ये शॉर्टेज के चलते चालीस प्रतिशत होगा, इनपुट दे दाम बढ़ने से चालीस प्रतिशत हो, साठ प्रतिशत दाम बढ़ने का कारण अधिक मुनाफा है। और इसीलिए इसको प्रोफिटिंग फ्रॉम पेन कहा है। लोगों के दर्द से, कोविड के चलते इतने लोग मारे गए हैं, उनके दर्द से लाभ उठाया है इन बड़ी बड़ी कंपनियों ने।
इसी रिपोर्ट में सर ये भी कहा गया है कि जो बड़ी बड़ी कंपनियां हैं उनके अधिकतर शेयर शेयर उनके परिवार के पास ही होते हैं, पचास प्रतिशत से ज़्यादा, यानी कि जो मुनाफा है सबसे अधिक उन्हीं के पास जाता होगा, यानी कि जो उनके कर्मचारी हैं वो भी तो दर्द में गुजर रहे होंगे। और उसके बाद ये भी आप देखिए कि जो उत्पादन करते हैं किसान, क्या उन तक ये मुनाफा पहुंचता होगा?
बिल्कुल भी नहीं पहुंचता है, जिस तरीके से इसी रिपोर्ट में कहा गया है, और ये पहले भी हम जानते हैं, ये इस रिपोर्ट में भी जो कलेक्ट करके दिया गया है वो दूसरे रिपोर्ट से ही है अजय। आप देखिए कि उसमें कहा गया है कि Walmart का अगर हम देखें, जितना उन्होंने डिविडेंड अपने शेयर होल्डर को दिया है, अगर वो डिविडेंड को ना देके वो अपने जो एम्प्लॉय हैं, जो कामगार हैं Walmart के, उनको देते तो उनकी सैलरी 50% बढ़ जाती, जो कि तब भी कम होता यूएस के तुलना में, फिर भी 50% बढ़त उनकी सैलरी में हो जाती अगर वो जो मुनाफा उन्होंने डिस्ट्रीब्यूट किया शेयर होल्डर्स में, उस वो डिस्ट्रीब्यूट ना करके सिर्फ अपने एम्प्लॉयज को दे देते। Walmart Walmart में दिखा कहा जा रहा है कि जो लोग जो खा, खाने की चीजें Walmart बेचती है अपनी दुकानों में, उनमें से 5 से 6% जाता है किसान के पास, बाकी सारा ट्रेड में, ट्रेड का गैप है, जो कि रीट आप होलसेल प्राइस में जो ला रहे हैं, ट्रांसपोर्ट का कॉस्ट वगैरह भी होगा, लेकिन बाकी सारा प्रॉफिट है। Walmart का जो फैमिली है उनका जो वेल्थ बहुत ज्यादा बढ़ गया है ये कोविड के पीरियड में, और उन्होंने अपनी फैमिली के बीच में ही डाला है। Walmart फैमिली और Cargill फैमिली में बहुत सारे नए बिलियनर तैयार हो गए हैं। दूसरी बात यह है कि कहा जाता है कि हाँ ठीक है, शेयर होल्डर तो आम जनता भी तो शेयर खरीद सकती है, और ठीक है भारत में सिर्फ 3-4% लोग शेयर खरीदते हैं इसलिए नहीं होता, लेकिन आप यूएस में देखिए कितना ज्यादा लोग शेयर खरीदते हैं, और इसके चलते शेयर खरीदने के कारण बहुत लोगों में ये मुनाफा बट जाता है, सिर्फ अमीरों के पास नहीं रहता है। लेकिन अजय, इसी रिपोर्ट में कहा गया है कि यूएसए में टॉप 10% जो लोग हैं, सबसे अमीर 10% लोग हैं, वो 90% शेयर ओन करते हैं, यानी कि बाकी 90% के पास सिर्फ 10% है। तो जो डिविडेंड या मुनाफा डिस्ट्रीब्यूट भी होता है शेयर होल्डर के बीच, उसमें से भी 90% शेयर सिर्फ सबसे अमीर जो 10% है उसी के पास जाता है, उन्हीं के पास जाता है। तो ये साफ है कि शेयर का भी जो दाम बढ़ता है, वेल्थ बढ़ता है, सिर्फ अमीरों के लिए फायदा होता है, गरीबों के लिए नहीं।
अब इसी रिपोर्ट के थोड़ा दो तीन और पहले पर बात करते हैं। फार्मास्यूटिकल कंपनियों का जिक्र है कि उन्होंने जबरदस्त कमाई की। टेक्नोलॉजी सेक्टर में Amazon का जिक्र है कि उसने सबसे शानदार कारोबार किया। और Oil सेक्टर की कंपनियों में, जिसमें हम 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 सब हम सबको लगता है कि भाई जो खर्चा है Oil का वह बढ़ रहा है, इस वजह से लागत बढ़ रही है, लेकिन उन कंपनियों ने भी कमाई की है। थोड़ा इस पर बताएंगे आप।
बिल्कुल। अजय देखिए कि इसमें साफ एक चीज सामने आ रहा है कि जो कहा जा रहा था कि ये तो सप्लाई शॉर्टेज है, इसके लिए दाम बढ़ रहे हैं, मुनाफा के कारण नहीं बढ़ रहे, ये साफ है कि झूठ है। क्योंकि अगर सप्लाई शॉर्टेज है, आप सोच लीजिए कि आप कह सकते हैं कि कोविड से पहले 100 लीटर Oil प्रोड्यूस होता था और 100 लीटर खर्च हो जाता था। मैं एक एग्जांपल दे रहा हूं। कोविड आ गया तो 80 लीटर तैयार हुआ, सॉइल Oil प्रोड्यूस हुआ, और कोविड के चलते, लॉकडाउन के चलते जो मांग है वो भी गिर के 90 पे आ गया, लेकिन 80 प्रोड्यूस हो रहा है, 90 मांग है, इसका मतलब दाम बढ़ेंगे, है ना। लेकिन ये बात नहीं है, क्योंकि Oil कंपनियों का जो मुनाफा है वो सबसे ज्यादा बड़ा है। सारे सेक्टर में Oil कंपनियों का मुनाफा सबसे ज्यादा बढ़ा है। इसका मतलब Oil का जो दाम बढ़ रहा है, ये दाम बढ़ने का कारण कमी नहीं है, शॉर्टेज नहीं है। ये दाम बढ़ने का कारण सिर्फ ये है कि जो एक आर्टिफिशियल शॉर्टेज है, थोड़ा बहुत शॉर्टेज है, उससे फायदा उठाना, यही है सीधा का। खाद्य में मैं फिर से जाता हूँ, खाद्य और फार्म, फार्मास्यूटिकल पे भी बात करूंगा। आप देखिए कि बासठ नए फ़ूड सेक्टर के बिलियनर बने हैं, उनमें से कुछ Cargill फैमिली के होंगे। फ़ूड और एग्रीकल्चर सेक्टर में बासठ नए दुनिया भर में, और उनका कुल जो खा, खाद्य में जो बिलियनर हैं, ऐसे इंडस्ट्री में जो बिलियनर है, उनका कुल जो आप संपत्ति कह सकते हैं वो 45 प्रतिशत बढ़ा है। और वो 45 प्रतिशत कितना है? 30 लाख करोड़ रुपए। 30 लाख करोड़ रुपए जो कि हमारे देश के कुल बजट के बराबर है। ये कुल लगभग आप सोच लीजिए ज्यादा से ज्यादा 250 के आसपास ऐसे बिलियनर के हाथ में पैसा है। दस सबसे जो अमीर लोग हैं उनके पास जो वेल्थ है आज के डेट पे कोविड के चलते जो हुआ है, वो सब बाकी जो पॉपुलेशन है दुनिया का उसके जो बॉटम 40 प्रतिशत है उनसे ज्यादा है। दस लोगों के पास 40 प्रतिशत से ज्यादा। तो ये सारा कोविड के पीरियड में हुआ है टेक, क्योंकि हम सबको आज आ, मैं भी आपसे जूम पे बात कर रहा हूं, हम सब टेक टेक्नोलॉजी यूज कर रहे हैं, चाहे वो कंप्यूटर हो, चाहे वो इंटरनेट हो, चाहे कोई सॉफ्टवेयर हो, ठीक है। तो उन कंपनियों का बहुत फायदा हो रहा है। चाहे आप घर पे बैठे अगर मार्केट नहीं जा पा रहे हैं तो आप कोई भी ऑर्डर डाल रहे हैं, आप किसी टेक कंपनी, चाहे Amazon हो या ऐसा कोई फ्लिपकार्ट हो, ऐसा कोई कंपनी हो, उससे आपका वो बढ़ रहा है। आप रेस्टोरेंट में खाने जाने नहीं पड़ रहे हैं पा रहे हैं तो आप किसी टेक कंपनी जो डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, डिलीवरी करते हैं, उनसे खरीद रहे हैं। तो इनको बहुत फायदा हुआ है। जैसे घर में अगर लोग बैठे हुए हैं, सोशल डिस्टेंसिंग है, तो सोशल मीडिया पे ज्यादा आ गए, तो सोशल मीडिया वालों को बहुत फायदा हुआ है। यूट्यूब ज्यादा देख रहे हैं, यूट्यूब को फायदा हुआ है। तो ये जो सारा है, चार पांच टेक कंपनियां हैं, गूगल, टेस्ला, एप्पल,
हम्म।
Amazon, Alphabet.
Microsoft, Alphabet, इन सबको आप अगर मिलाएंगे तो इनका रिकॉर्ड प्रॉफिट हुआ, रिकॉर्ड प्रॉफिट जो कि हुआ है इनके पूरे हिस्ट्री में जो नहीं है उससे ज्यादा हुआ है। हाँ, फार्मास्यूटिकल आप देखिए यहाँ पे रिपोर्ट में Moderna का नाम दिया गया है। Moderna का जो आ, उन्होंने जो वैक्सीन निकाला था वो वैक्सीन के लिए उनको 10 बिलियन डॉलर का फंडिंग यूएस गवर्नमेंट से मिला है। यूएस गवर्नमेंट का फंडिंग क्या मतलब क्या है? टैक्स पेयर का फंडिंग है या हम अगर इंपीरियलिज्म देखें तो आपका हमारा पैसा भी यूएस गवर्नमेंट के पास है, ठीक है। तो वो उससे फंडिंग मिला है Moderna को, और Moderna ने वो फंडिंग लेके अपना पैसा नहीं, वो फंडिंग लेकर जो उन्होंने वैक्सीन डेवलप किया है उसके चलते उन्होंने 12 बिलियन डॉलर का मुनाफा किया है। फार्मा सेक्टर में बहुत सारे नए नए बिलियनर आ गए जिनका पूरा फायदा हुआ है ये वैक्सीन तंत्र से। मैं वैक्सीन पे सवाल नहीं उठा रहा हूं, हाँ मैं कह रहा हूं हाँ ठीक है वैक्सीन होना चाहिए, लेकिन वैक्सीन पर इतना मुनाफा क्यों? आप देखिए किस तरीके से Pfizer ही शायद है जिन्होंने बाकी देशों में जहां पे उन्होंने कहा कि intellectual property right, copyright हम खुद बनाना चाहते हैं, हम कुछ पैसे आपको देंगे लेकिन हम खुद बनाना चाहते हैं क्योंकि ये जो हमारे देश के लोग हैं उनकी जान के बारे में वो, लेकिन कितना उन्होंने कोशिश किया इसको रोकने की Pfizer ने। तो सीधे ही बात है कि हर जगह आप देखेंगे तो इनको वैक्सीनेशन से फायदा हुआ है। आज अगर आपको कहा जा रहा है ये बूस्टर डोज ले लीजिए, इससे फायदा किसको हो रहा है? ये सवाल उठाना चाहिए ना। और क्यों हो रहा है? अगर मैंने दो डोज लेकर फिर भी मुझे वो हो गया, कोविड हो गया, हाँ सीरियस नहीं था, लेकिन क्या वो सीरियस इसलिए नहीं था कि मैंने वैक्सीन लिया या ये सीरियस नहीं था क्योंकि जो वेरिएंट है वो सीरियस नहीं है ना? तो ये जो एक दुनिया में तंत्र बना हुआ, आप देख रहे हैं कि पुराना दवाई को नए तौर पे लाकर उसको कोविड का दवाई बोल के बेचा जा रहा है। हाँ, इससे करोड़ों बिलियन डॉलर का फायदा फार्मास्यूटिकल कंपनियों को हुआ है। तो फ़ूड, IT, pharma, इन्होंने जितना फायदा किया है, फार्मा और हेल्थ, आप उसमें देख लीजिए जो लोग मास्क बनाने वाले हैं, कल वो शायद महीने में एक लाख रुपए टर्नओवर था, आज उसका दस करोड़ हो गया। तो ये जो फायदा हुआ है उसके जगह पे आप देख, आप कह रहे हैं कि हर 33 घंटे में 10 लाख लोग गरीबी रेखा के नीचे चले गए और उसी टाइम में एक नया बिलियनर बन गया।
तो ये हाल है दुनिया का कोविड के चलते, और इसका एक बड़ा कारण है कि सरकारों ने जिस तरीके से पैसा खर्च किया जाए।
हाँ, तो एक और मैं आंकड़े आपसे बता, शेयर कर देता हूं कि इसमें कहा गया है कि सरकारों ने वैक्सीन बनाने के लिए लागत से तकरीबन 24 गुना ज़्यादा कंपनियों को दिया। और Elon Musk के बारे में एक जानकारी है कि अगर उनकी 99% संपत्ति गंवा दी जाती है, उसके बाद भी वह 0.001% चुनिंदा अमीर लोगों के बीच होंगे। तो यही सवाल है कि ये सब कुछ हो रहा है, आर्थिक असमानता की खाई एकदम दिख रही है, एक ही रिपोर्ट नहीं कई सारी रिपोर्टें बताती हैं। तो सरकार की नीतियां क्या होती हैं? क्या सरकार की नीतियों की वजह से ऐसा हो रहा है? और अगर सरकार देख रही है तो कुछ करती क्यों नहीं है?
सरकार की नीतियां ना कह के हमको ये आ, कहना चाहिए स्टेट, यानी आप अगर राष्ट्र एक पूरे सिस्टम, राज्य का जो पूरा एक सिस्टम है उसकी नीतियां कहें, क्योंकि सरकार आती जाती है, स्टेट रहता है, है ना।
राज्य।
आप देखिए कि कांग्रेस के सरकार की सरकार हो, यूएफ की सरकार हो, बीजेपी एनडीए की सरकार हो, पुरानी एनडीए, आज मोदी सरकार हो, हर एक में आप पॉलिसीज ब्रॉडली सेम ही रहता है। प्राइवेटाइजेशन, लिबरलाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन, हाँ थोड़ा बहुत धीरे धीरे बदल रहा है क्योंकि लोगों को पता है कि अब ये नहीं चल सकता है। फिर भी आप देखिए उससे हुआ क्या है, 1980 से जब से ये आया है कि जो सब कुछ प्राइवेट होना चाहिए, वेलफेयर, सरकार जो वेलफेयर करती है उससे सरकार को हट जाना चाहिए। इससे जो जो वर्कर लोग हैं ये लोग मतलब आलसी हो जाते हैं, ये प्रोडक्टिव नहीं रहते हैं। आप अगर इनको फ्री में पैसा देंगे ये काम नहीं करेंगे। ये बहुत सारा किया गया हमारे दुनिया भर में 1980 से में ये फैलाया गया और आज आप कहीं देखेंगे तो वही फैलाया जाता है। ऐसे पॉलिसी फ्रेमवर्क में क्या होता है कि आप देखिए जब कोविड आया क्या हुआ, आ, सारे सरकारें ने खर्चा बढ़ाया और सभी बैंकों ने इंटरेस्ट रेट काट दिया, कहा कि सस्ते में आप लोन ले लीजिए। हर जगह पे यूएस में कहा गया कि आप अगर आ, किसी आप अगर इतने लोगों को एम्प्लॉय करके सत्तर प्रतिशत के आसपास, मुझे एग्जैक्टली याद नहीं, उनको सैलरी देते रहेंगे तो आपको इतना सारा इंसेंटिव मिलेगा। तो सारा जो पैसा है वो जो कैपिटलिस्ट क्लास है उनके हाथ में कहा कि भैया आप ले लो ताकि आप आपके अपने वर्कर को पैसे देते रहो। ये नहीं कि वर्कर को पैसे मिले, आप करते रहो, आपको जितना देना है इनको दे दो, आपको फायदा है। और उसके साथ जितना लोन आसान हो गया, क्या हुआ जिसको हम कहते हैं एसेट, यानी stock market, property, real estate, इसमें बूम आ गया। लोगों को, अमीर लोगों के हाथ में पैसे आ गए तो वो लोग खरीदने लगे। ये बूम जितना बड़ा है उतना ज्यादा इन्हीं एसेट्स का दाम बढ़ा है, उतना ज्यादा जिनके हाथ में स्टॉक है या जिनके हाथ में संपत्ति है उनके संपत्ति का वैल्यू बढ़ गया, है ना। ये सरकारी पैसे से हुआ है, ये बैंक के पैसे से हुआ है।
ये कोई प्रोडक्शन प्रोसेस से नहीं हुआ, ये लोग अमीर उससे हुए हैं, ठीक है। तो जो पैसा इकोनॉमी को सपोर्ट करने के लिए दिया जा रहा था वो असल में अमीरों को अमीर बनाने के लिए दिया गया।
अभी एक भारत सरकार की तरफ से भी प्रधानमंत्री के आर्थिक सलाहकार विवेक देबराय ने जारी की थी और जो बताती है कि 10% केवल कामगार ऐसे हैं जिनकी महीने की आमदनी पच्चीस हजार रुपए है, नहीं तो सबकी क्या है, इससे कम है। और ऐसी स्थिति होने के बाद भी भारत के ढेर सारे लोग ये कहते हैं इसमें दिक्कत क्या है, जो कमाई कर सकता है वो कमाई करे, जो नहीं कर सकता है वो ना करे, सबके लिए तो समान कानून है। तो ये थोड़ा बताइए कि लोग इस बात को समझ क्यों नहीं पाते कि सरकार का उनके जीवन में रोल क्या है।
देखिए, सरकार से ज्यादा सबसे बड़ा रोल तो ये है कि जो कमाई कर सकता है वो कमाई करे, ये बोलना बहुत आसान है। अगर किसी के माँ बाप ने उनके लिए दो करोड़ रुपए इनहेरिटेंस में छोड़ दिया है, उससे वो जो कमाई कर सकता है, और कोई और हो जो बहुत गरीब खानदान में आता है, खानदान से आता है, पच्चीस हजार रुपए जो उसका सैलरी है उसमें से पंद्रह हजार गांव भेजता है, दोनों में फर्क है। आज आ, अजय आपको अगर मैं एक करोड़ रुपए दे दूं, बोलो कि अजय आप स्टॉक मार्केट में लगा के बना लो कुछ, ठीक है, आप दस लाख रुपए हार भी जाओ फिर भी नब्बे लाख आपके पास होंगे ना, आप तो फिर भी अमीर होंगे।
हम्म, हम्म।
तो प्रॉपर्टी, अगर लोगों को कहना है कि देखिए आप टैलेंट, आपका टैलेंट और हार्डवर्क से तय होगा आप कितना बनाते हैं, तो ठीक है, आपके हाथ में कोई इनहेरिटेंस नहीं होना चाहिए, आपको स्टार्टिंग पीरियड में कोई भी सपोर्ट नहीं मिलना चाहिए, सबका इक्वल होना चाहिए।
बिल्कुल।
हर जनरेशन में कोई भी इनहेरिटेंस, कोई भी फायदा, कोई भी कैपिटल इन्फ्यूजन, कोई भी कनेक्शन, ठीक है। सीधी बात है, आज अगर मैं अंग्रेजी में आराम से बात करता हूं तो मुझे किसी भी जगह पे कॉर्पोरेट सेक्टर में जाके सैलरी ज्यादा मिलेगी, जो हिंदी में बात करता है सिर्फ उससे। मैं दावे के साथ कह सकता हूं ये सच है, ठीक है। तो क्या ये इक्वल है सबके लिए? क्या ये कभी इक्वल बनाया जा सकता है? हम जानते हैं हमारे देश में चाहे धर्म हो चाहे जाति हो, उसके चलते लोगों को नौकरी यहाँ नहीं मिलती है। क्या ये इक्वल है सबके लिए? क्या ये कभी इक्वल हो सकता है? तो सीधी बात है कि अजय, कि ये जो कहते हैं कि सब इक्वल है, इसमें क्या प्रॉब्लम है, ये कभी, ये साफ है, ये लोग झूठ बोलते हैं, जानते हैं प्रॉब्लम, ये जानते हुए भी कहते हैं अपना जो, अपनी जो संपत्ति है, आय है, उसको बचाने के लिए सब कहते हैं। लेकिन एक चीज मैं कहना चाहता हूं कि जो अमीर तबका है हमारे देश का, उनको थोड़ा सा केयरफुल होना जरूरी है। मैं इसलिए कह रहा हूं कि मुझे लग, आप तीन चार चीजें देखिए क्या हुआ है।
पेट्रोल डीजल पे जो एक्साइज लगाती है सेंटर सेंटर ने काट दिया। अब आप देखिए ये अगर होगा, पहले भी काटा था सरकार ने, ये सेकंड टाइम काटा।
हम्म हम्म दूसरा।
अब आप देखिए कि सेंटर जब ये काट देती है तो क्या होता है। इसका मतलब है कि सरकार के जो पेट्रोलियम सेक्टर से आय है, जो कि बहुत ज्यादा एक पार्ट होता है सरकार के रेवेन्यू का, ठीक है, वो कम हो जाएगा, बहुत मतलब बहुत ही कम हो जाएगा, कम आ जाएगा। दूसरी बात यह है कि उन्होंने एलपीजी सब्सिडी फिर से बढ़ा दिया है। फर्टिलाइजर सब्सिडी जहां तक मैंने लास्ट देखा था, मुझे लगता है कि एक एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा सैंक्शन एक लाख करोड़ का लिया गया है, जो कि डबल है जितना कर किया जा रहा था। फ्री फ़ूड या सस्ते में खाना जो देना था, मुझे वो भी शायद एक साल के लिए एक्सटेंड कर दिया गया है। तो आप देखिए कि सरकार का कुल खर्चा बहुत तेजी से बढ़ा है, लेकिन सरकार की आय का कोई भी स्रोत नहीं है बढ़ाने का। इसलिए जब ये विवेक देवराय जी का ये रिपोर्ट आता है तो हमें भी समझना चाहिए कि ये रिपोर्ट पब्लिक किया गया है जिसमें कहा जा रहा है कि अमीर और अमीर हुए, गरीब और भी गरीब हुए। ये सरकारी रिपोर्ट अगर कहा जा रहा है तो सरकार एक चीज तय कर रही है कि कुछ करने वाली, और उसमें हो सकता है आप वेल्थ वेल्थ टैक्स देख सकते हैं, इनहेरिटेंस टैक्स देख सकते हैं, या marginal tax rate, top rate पे जो टैक्स है वो हो सकता है बढ़ सकता है, क्योंकि दुनिया भर में ये अब कहा जा रहा है। आप Oxfam का भी रिपोर्ट देखेंगे तो उसमें कहा जा रहा है कि one time windfall gain tax लेना पड़ेगा। अगर किसी का जितना लाभ होता था कोविड के चलते ज्यादा हुआ है तो निन्यानवे प्रतिशत वो जो एक्स्ट्रा है उसको ले ले सरकार और गरीबों के लिए उस पर खर्चा करे। ये बहुत जगह पे ये किया जा रहा है। अर्जेंटीना में शायद इंट्रोड्यूस हुआ है, और जो मैंने रिपोर्ट में देखा इटली ने इंट्रोड्यूस कर दिया है वन टाइम एक्स्ट्रा टैक्स अमीरों पे। तो हमारे देश के अमीर जो हैं, जिनको भी फायदा हुआ है, जो सरकारी रिपोर्ट से ही पता चल रहा है, पहले छह सात महीने में मुश्किलें हुई थी, जो अमीर है वो और भी अमीर, वो गरीब हुए थे, उनका पैसा हाथ से निकल गया था, लेकिन स्टॉक मार्केट से उनका बहुत फायदा हुआ है पिछले डेढ़ सालों में। अब फिर से नीचे गया है और उनको तैयार रहना चाहिए सबसे अमीर जो है कि हो सकता है मोदी सरकार भी उनके ऊपर टैक्स बढ़ाएगी, क्योंकि मुझे लगता है इस तरीके का एक एटमॉस्फेयर तैयार किया जा रहा है।
शुक्रिया। इसी रिपोर्ट का एक आंकड़ा है कि दुनिया के 10 सबसे अधिक अमीर लोगों के पास दुनिया के 40 प्रतिशत गरीब लोगों से ज़्यादा संपत्ति है। शुक्रिया, आप देखते रहिए न्यूज़ क्लिक। अगर आपको हमारे वीडियो ठीक लगते हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे वेबसाइट को फॉलो कीजिए, हमारे फेसबुक और ट्विटर पेज को लाइक कीजिए। शुक्रिया, आप देखते रहिए न्यूज़ क्लिक।